South Africa tour of England. जी हाँ दोस्तों, साउथ अफ्रीका गया इंग्लैंड के सामने टी ट्वेंटी मैच खेलने उनके घर में। पता अभी तक क्या हुआ, पहला जो मैच था उसे इंग्लैंड ने अपने नाम पे किया, दूसरा जो मैच था उसे साउथ अफ्रीका अपने नाम पे करता है। मतलब अब जो मामला है ना बराबरी का, जो ये मैच जीतेगा सीरीज अपने नाम पे कर लेगा। इसलिए अंग्रेज तो बड़ी तैयारी करके आए हैं कि यार अपने घर में ना बहुत दिन हो गए टी ट्वेंटी ओडीआई की सीरीज नहीं जीते, तो इस बार कैसे भी करके मैच जीतना है और सीरीज को अपने नाम पे करना है। साउथ अफ्रीका कहेगा अच्छा हम क्या यहाँ पे हारने आए हैं, हम भी तो जीतने आए हैं और जीतने के लिए हमने तैयारी जबरदस्त कर रखी है। लेकिन आप सबको पता है ना, जो बाईस गज की पट्टी होती है वो भाई साहब कहते हैं मैं बताऊंगा मैच कैसे चलेगा। तो अगर हम इस मैच की बात करें तो the Rose Bowl Southampton में खेला जाएगा। तो जो यहाँ का पिच होगा ना उसका बिहेवियर बताएगा आज के मैच में कितना टारगेट बनेगा, क्या वो चेंज होगा या फिर डिफेंड होगा, या दोनों टीमों में ऐसी कौन सी टीम है जो यहाँ की कंडीशन को ना ज़्यादा बेहतर पढ़ेंगी और जो मैच होगा कंडीशन के हिसाब से खेलेंगे और मैच को अपने नाम पे करेंगे। तो जानना चाहते हैं तो वीडियो में आगे मैं बताऊंगा कौन सी टीम आज का मैच जीत सकती है। इसके अलावा ये जानेंगे जो आज का मैच होगा इसमें सबसे ज़्यादा कौन से प्लेयर रन मारेगा, कौन से प्लेयर सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा। अगर हमें इसका पता चल जाए तो जो हम फंटेसी क्रिकेट की टीम बनाते हैं उसके लिए टीम बनाने में आसानी होगी ना। तो टेंशन मत लो, पूरी वीडियो देख ले, आपको पता चल जाएगा कौन सबसे ज़्यादा रन मारेगा, कौन सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा। और इसके अलावा मैं आपको ड्रीम इलेवन की एक परफेक्ट टीम आखिरी में बना के भी दूंगा। तो वीडियो इंपॉर्टेंट हो रही है ना, तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को कर दो लाइक, क्योंकि आप लाइक करते हैं ना यहाँ दिल पे बात लगती है। इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए Telegram पर जान लगा देता है जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में, आप सोच रहे अच्छा भाई ऐसा क्या तेरे Telegram पे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे यार पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर होगी, सभी मैचों में आपको फायदे में रहना। सोच लो अगर सभी मैचों में फायदे में रहना तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। तो चलो भाई लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अब आपको ना यहाँ से जो वीडियो है ना ध्यान से देखनी है, ध्यान से समझनी है, क्योंकि अब हम जानने वाले जो आज का मैच होगा ना इसकी कहानी क्या होगी, मैच के स्क्रिप्ट क्या होगी, आंकड़ों के हिसाब से समझेंगे। इसलिए वीडियो आपको ध्यान से देखनी है, ध्यान से समझनी है। The Rose Bowl Southampton में अभी तक टी ट्वेंटी के दस मैच खेले गए, जिसमें से टारगेट डिफेंड हुआ छह मैच में और टारगेट चेज हुआ चार मैच में। तो मतलब डिफेंड और चेज दोनों यहाँ पे कहीं ना कहीं बराबरी से होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन सेवेंटी, एक सौ सत्तर रन। टारगेट चेज की बात करें तो वन सिक्सटी सिक्स, एक सौ छियासठ से नीचे स्कोर बनेगा तो दस मैच में से आठ मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें वन एट्टी टू, एक सौ बयासी प्लस स्कोर बनेगा तो दस मैच में से आठ मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। एक सौ छियासठ से एक सौ बयासी के बीच में टारगेट होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना भाई साहब, बराबरी का चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। दोस्तों इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ अड़तालीस रन, जो कि टीम ऑस्ट्रेलिया के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का सेवेंटी नाइन ऑल आउट, ये भी टीम ऑस्ट्रेलिया के ही नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो 157 जिसे इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया के सामने 2020 में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें 162 जिसे इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया के सामने 2020 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में तीन बार स्कोर बना, 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में फर्स्ट इनिंग में तीन बार स्कोर बना, 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में दो बार स्कोर बना, 190 या इससे ज़्यादा फर्स्ट इनिंग में दो बार स्कोर बना है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है, यही लग रहा है यहाँ पे जो मैच होते हैं वो मिक्स होते हैं, कभी लो स्कोरिंग, कभी मीडियम स्कोरिंग, कभी हाई स्कोरिंग। इसका क्या चक्कर है? इसका चक्कर ये है कि यहाँ का जो पिच है वो ग्रोस है, न्यू बॉल से थोड़ा बहुत दो तीन ओवर जो तेज गेंदबाज है ना उनकी बॉल स्विंग करती है, सीम के साथ थोड़ा सा एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, लेकिन तीन चार ओवर के बाद बल्लेबाजी के लिए बढ़िया हो जाता है। तो जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है तीन चार ओवर में विकेट सिकेट गंवा देती है, तो जो मैच होता है लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग होता है, लेकिन शुरू के तीन चार ओवर संभाल लिया उसके बाद तो कुटाई होनी है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है बैटिंग कंडीशन है, तो जो मैच होते हैं ना वो थोड़ा सा हाई स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग मैच हो जाते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 48 से 53 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 180 से 195 के बीच में देखने को मिल सकता है। मतलब जो आज का मैच है ना आपको थोड़ा सा हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 70 से 84 मीटर की थोड़ी लंबी बाउंड्री है, लेकिन इसका ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, फिर भी आपको चौके छक्के थोड़ा सा ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे। अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो इंग्लैंड ने 10 मैच खेला, 6 जीता, 4 हारा। मतलब इंग्लैंड अपने ही घर पे इस मैदान पे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाता, 10 में से बस 6 ही जीता और 4 मैच हारना पड़ा। वहीं दोस्तों टीम साउथ अफ्रीका की बात करें तो एक मैच खेला उसे हारा, मतलब साउथ अफ्रीका की जो शुरुआत है यहाँ के मैदान पे वो ज़्यादा अच्छी नहीं हुई। इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका की बात करें, एक बार आमना सामना हुआ जिसे इंग्लैंड ने साउथ अफ्रीका को पीट दिया। मतलब इस मैदान पर जो इंग्लैंड का रिकॉर्ड है साउथ अफ्रीका के सामने वो तो बेहतर है, लेकिन आपको पता है जो आंकड़े होते हैं वो टूट जाते हैं। तो करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से कौन सी टीम आज के मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी, चलो वो जानने की कोशिश करते हैं। अगर हम यहाँ पे इंग्लैंड की बात करें तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है जैसन रॉय और जॉस बटलर ओपन करते हैं। अगर हम यहाँ पे जैसन रॉय की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में 20, 22 या 23 ऐसे बना पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं बना पाएंगे। वहीं बात करें जोश the boss की तो मुझे लगता है आज के मैच में 70-80 की पारी खेलने वाले हैं कौन, जोश the boss. वहीं तीसरे नंबर पर डेविड मलान आते हैं। डेविड मलान भी मुझे लगता है 40-50 रन की पारी खेलने वाले हैं आज के मैच में। चौथे नंबर पर Johnny Johnny yes Baba, Johnny Johnny yes Baba की बात करें तो मुझे लगता है 20-25 रन मार पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं मार पाएंगे। पांचवें नंबर पर मोइन अली, मोइन अली की बात करते हैं मुझे लगता है ये भी 20-25 या 30 मारेंगे, इससे ज़्यादा नहीं मार पाएंगे। छठवें नंबर पर बात करें लियाम लिविंगस्टन, लियाम लिविंगस्टन की बात करें तो मुझे लगता है 40-45 ताबड़तोड़ आज के मैच में इनिंग खेलने वाले हैं। और सातवें नंबर पर यहाँ पे सैम बिलिंग्स, सैम बिलिंग्स की बात करें तो मुझे लगता है बल्लेबाजी का मौका मिलेगा तो 10-20 रन बना पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं बना पाएंगे। गेंदबाजी की बात करें तो एक आधा विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्रिस जॉर्डन खेलते ना जाएंगे। क्रिस जॉर्डन की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में 2 या 3 विकेट निकालने वाले हैं। आदिल रशीद की बात करें, आदिल रशीद भी मुझे लगता है 1 या 2 विकेट निकालने वाले। रीस टॉपली की बात करें तो मुझे लगता है एक आध विकेट निकालेंगे, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। रिचर्ड ग्लेसन की बात करें तो ये भी एक आध दो विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। वहीं दोस्तों साउथ अफ्रीका की बात करें तो क्विंटन डिकॉक और रीजा हेनरिक्स ओपनिंग करते नजर आएंगे। रीजा हेनरिक्स की बात करें तो 2 मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस करके गए, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना ये ज्यादा कुछ कर नहीं पाएंगे। 8-10 रन बना के रीजा हेनरिक्स आउट हो सकते हैं। क्विंटन डिकॉक की बात करें पहले दोनों मैच में फ्लॉप थे, तो मुझे लगता है आज के मैच में साठ सत्तर की पारी क्विंटन डिकॉक के बल्ले से निकलने वाली। तीसरे नंबर पर रियली रोसो, क्या जबरदस्त भाई साहब ने वापसी करी है, जबरदस्त वापसी करी है, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में पैंतीस चालीस इससे ज़्यादा नहीं मार पाएंगे। कौन? रेली रोसो। उसके बाद यहाँ पे हेनरी क्लासेन आएंगे, तो हेनरी क्लासेन मुझे लगता है आज के मैच में चालीस पचास रन मारने वाले हैं। तो अगर आप फैंटेसी क्रिकेट खेलते हैं तो क्लासेन को इस मैच में ध्यान जरूर दें। डेविड मिलर, डेविड मिलर की बात करें तो एक मैच में आए और चले गए, दूसरे मैच की बात करें बैटिंग का नंबर नहीं आया, और मुझे लगता है आज के मैच में चालीस पचास रन ताबड़तोड़ किलर विलर मार सकते थे, इनको अपनी टीम में जरूर रखें। त्रिस्तन स्टब, त्रिस्तन स्टब मुझे लगता है कि दस बारह से ज़्यादा नहीं कर पाएंगे आज के मैच में। वहीं बात करें एंडल फलंकायो की तो मुश्किल है बैटिंग का नंबर आए, अगर आएगा तो दस बारह रन, और गेंदबाजी की बात करें तो हो सकता है इनको विकेट ना मिले और काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित हो, तो हो सकता है इनसे दूर ही रहें आज अगर फैंटेसी क्रिकेट आप खेलते हैं। कगिसो रबाडा, कगिसो रबाडा की बात करें तो मुझे लगता है एक दो विकेट निकालने वाले और किफायती भी होने वाले। लुंगी इंगेडी की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में इंगेडी की जो लुंगी है ना वो फटने वाली है, काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित होने वाले। तबरेज़ शम्सी की बात करें तो मुझे लगता है ये भी ना आज के मैच में महंगे साबित होने वाले हैं, विकेट एक आता मिल जाए लेकिन महंगे साबित होंगे। केशव महाराज की बात करें, हो सकता है विकेट ज़्यादा ना मिले, एक आधी दो मिले, लेकिन ये किफ़ायती होने वाले कौन? केशव महाराज। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो मुझे लगता है आज के मैच में ना जो इंग्लैंड की टीम है उनकी ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस आएगी अकॉर्डिंग साउथ अफ्रीका, इसलिए मुझे लगता है जो आज का मैच होगा इस मैच में इंग्लैंड के जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा है। बाकी इंग्लैंड की टीम को होम कंडीशन होने का भी फायदा मिलेगा, इसलिए मुझे लगता है इंग्लैंड के ना आज के मैच में जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा है। बाकी जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी अभी दो तीन घंटे में उसकी वीडियो मेरे चैनल पे आ जाएगी, तो उसको आप देख सकते हैं, उसमें फाइनल प्रेडिक्शन का आप पता चल जाएगा। या फिर दोस्तों Telegram ज्वाइन कर ले, जिसकी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ये जो मैच स्टार्ट होगा ना उससे दो तीन घंटे पहले मेरे Telegram पे कौन सी टीम जीतेगी मैच, जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी वो आपको पता चल जाएगा। बाकी फैंटेसी क्रिकेट के लिए कौन से प्लेयर अच्छे होंगे सारी एनालिसिस तो मैंने कर ली, सबके साथ साथ बता रहा था कौन क्या कर पाएगा, कितने रन बना पाएगा, कौन नहीं बना पाएगा, कौन विकेट ले पाएगा, कौन नहीं ले पाएगा, कौन महंगा होगा, सारी चीज़ें मैंने बता दी। अब बारी है मेरी टीम देने की, तो ये रही मेरी टीम। दोस्तों ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई, होता क्या वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में करने लग जाऊंगा ना तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, इसलिए मैंने सारी एनालिसिस पहले कर ली है, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दी है। और दोस्तों अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना, वहां पे लिंक मिलेगी मेरे Telegram की, ज्वाइन कर डालो। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की दो तीन टीम मिल जाएगी, कहां पर, मेरे Telegram पे, तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज का ध्यान रखें, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए और आपको ही पता जब सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। सही जगह कैसे आएंगे, इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन ना करें, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें, क्योंकि सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantastic pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.